ओम अनंताय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। अनंत चतुर्दशी महाशुभ योग, साल का सबसे बड़ा पुत्र प्राप्ति का यह व्रत होता है। इस दिन अनंत भगवान की पूजा की जाती है। इस दिन निसंतानों को संतान प्राप्ति का, धनहीनों को धन प्राप्ति का आशीर्वाद मिलता है। दस दिन तक चलने वाला श्री गणेश उत्सव का यह आखिरी दिन, लास्ट दिन होता है। इस दिन भगवान गणेश जी का विसर्जन भी किया जाता है। सभी लोग बड़े धूमधाम से, भक्तिभाव से भगवान गणेश जी का विसर्जन करते हैं। वहीं अनंत भगवान की पूजा की जाती है। अनंत भगवान के नाम का चौदह गांठ का एक धागा धारण किया जाता है। इस धागे का विशेष महत्व है। जो व्यक्ति इस धागे को धारण करता है, अनंत भगवान उनकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। 19 सितंबर को अनंत चतुर्दशी वाले दिन आप अनंत भगवान की पूजा करें। एक पटले पर अनंत भगवान की मूर्ति स्थापित करें, वहीं पर कलश स्थापित करें। उनके सामने ही चौदह गांठ का धागा रख दें, थोड़े से चावल रख दें और पुष्पमाला, फल, नारियल, पान के पत्ते सभी सामान से भगवान की पूजा करें। अनंत भगवान की पूजा करने से सभी प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। इस दिन जो धागा है उसे हल्दी से रंग करके भगवान के सामने रखें, फिर उसे धारण करें। भगवान गणेश जी का विसर्जन भी इसी दिन किया जाता है। इस दिन विशेष शुभ मुहूर्त होते हैं। सुबह सात बज के सैंतालीस मिनट से लेकर के बारह बीस तक का सुबह का विशेष ही शुभ मुहूर्त है। उसके बाद फिर दो बजे से शुभ मुहूर्त प्रारंभ होगा। इस दिन नौ राशियां भी विशेष ही भाग्यशाली हैं। इन नौ राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। जब हम कोई शुभ कार्य करते हैं या भगवान की पूजा पाठ करते हैं तो हमारे ऊपर जो ग्रहण की अशुभ दृष्टि है वह दूर हो जाती है। कई बार ऐसा होता है, हमारे कुंडली में कई ऐसे दोष होते हैं जिनकी वजह से अनेक प्रकार की परेशानियां आती हैं। संतान प्राप्ति नहीं हो पाती, धन प्राप्ति नहीं हो पाती, व्यापार में घाटा चल जाता है, अनेक प्रकार की ऐसी मुसीबतें खड़ी हो जाती हैं, इंसान परेशान हो जाता है। जो हम पूजा पाठ करते हैं उससे हमारे ऊपर भगवान की शुभ दृष्टि होती है और अशुभ दृष्टियां शांत होती हैं। इस दिन मेष राशि का योग बहुत ही अच्छा रहने वाला है। मेष राशि के ऊपर ग्रहण की अच्छी दृष्टि है। भगवान की पूजा पाठ करें और ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा। दूसरी है वृषभ राशि। वृषभ राशि का भी इस दिन बहुत ही अच्छा योग है। इस दिन आप पुत्र प्राप्ति के लिए अनंत भगवान के सामने चौमुखी दीपक जलाएं।
अनंत भगवान के नाम से जाप भी करें। वहीं बैठ करके एक नारियल और दो बूंदी के लड्डू सामने रखें और इसे अपने हाथ से बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। वही इस दिन गौमाता की पूजा का भी विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति इस दिन गौमाता की पूजन करता है उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। अगली जो राशि है वह है कर्क राशि, जो बहुत ही अच्छी और शुभ है। वही सिंह राशि का योग भी विशेष ही लाभप्रद रहने वाला है। इनकी भी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। मान सम्मान, धन समृद्धि, नौकरी, व्यापार सब कुछ अच्छा चलेगा। वही कन्या राशि और तुला राशि भी विशेष ही शुभ और भाग्यशाली रहने वाली हैं। इनका योग भी बहुत ही अच्छा है। इस दिन सभी राशि वाले भक्ति भाव के साथ में यह व्रत करें, सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी, घर में खुशहाली आएगी। वही तुला राशि, वृश्चिक राशि और कुंभ राशि, इन राशियों का योग भी विशेष ही अच्छा है। ये राशियां भी बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इस दिन जो आप पूजा करेंगे विशेष रूप से ध्यान रखें कि आपको कुछ नियमों का पालन भी करना चाहिए। घर में कोई भी तामसिक चीज़ नहीं बननी चाहिए, वही ना ही किसी का अपमान करना चाहिए। पूरे दिन भगवान के मंत्रों का जाप करते रहें और जितना हो सके उतना इस दिन दान पुण्य भी करना चाहिए। भगवान आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।